दर्शकों की पसंदीदा फिल्म फ्रेंचाइजी Fukrey की तीसरी किस्त का बहुप्रतीक्षित trailer लंबे इंतजार के बाद मंगलवार को लॉन्च कर दिया गया। फिल्म बनाने वालों ने इसके trailer रिलीज की तारीख 5 सितंबर ये सोचकर रखी थी कि इस दिन फिल्म में काम कर रहे Pankaj Tripathi का जन्मदिन होता है। trailer लॉन्च के दौरान पंकज के नाम का केक भी आया, लेकिन केक कटा नहीं। Pankaj Tripathi की असल बर्थडे डेट 28 सितंबर है और संयोग ही है कि ये फिल्म इसी तारीख को रिलीज हो रही है। दस साल पहले जब Fukrey रिलीज हुई थी तो उस फिल्म में अभिनेता Pankaj Tripathi का छोटा सा किरदार था, जो चौकीदार का काम करता है। जैसे जैसे फिल्मों में Pankaj Tripathi की लोकप्रियता बढ़ती गई, उसी तरह से इस फिल्म की फ्रेंचाइजी में उनका किरदार भी बढ़ता गया। अभिनेता Pankaj Tripathi ने कहा, Fukrey में मेरे मुश्किल से एट अठारह स न रहे होंगे। गेट पर बैठकर दरबान का काम करता था और आज पूरी फिल्म की दरबानी कर रहा हूँ। पिछले दस साल में Pankaj Tripathi का हिंदी सिनेमा में कद और रुतबा दोनों बढ़ा है। उनकी फिल्म OMG दो को जहां दर्शकों ने खूब पसंद किया, वहीं फिल्म मिमी के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय पुरस्कार भी उन्हें हाल ही में मिला है। अभिनेता Pulkit Samrat ने कहा, Pankaj Tripathi का फिल्म में होना ही सफलता की सबसे बड़ी गारंटी है। Pankaj Tripathi ने कहा, मुझे जो भी सफलता मिली है उसमें कई लोगों का योगदान है। अगर मुझे अच्छी फिल्में नहीं मिलती तो मैं कुछ नहीं कर सकता। इसलिए अपनी सफलता का पूरा क्रेडिट फिल्म से जुड़े हर एक व्यक्ति को देना चाहूंगा। फिल्म के trailer लॉन्च के दौरान जब हिंदी भाषा को लेकर बात छिड़ी तो अभिनेता Pankaj Tripathi ने कहा, मैं फिल्मों की स्क्रिप्ट देवनागरी में ही पढ़ना पसंद करता हूँ, क्योंकि देवनागरी में एक बार पढ़कर याद कर लेता हूँ। रोमन में पढ़कर याद करना मुश्किल होता है। हिंदी हिंदी सिनेमा का हिस्सा है। हम हिंदी ही खाते हैं, हिंदी पीते हैं, हिंदी ही बिछाते हैं और हिंदी ही जीते हैं। बाकी अन्य भाषाओं से भी उतना ही प्यार है, सम्मान है, लेकिन हिंदी भाषा हमारी पहचान है। फिल्म Fukrey तीन अभिनेता Pankaj Tripathi के जन्मदिन पर 28 सितंबर 2023 को रिलीज हो रही है। वैसे Pankaj Tripathi का साल में दो बार जन्मदिन आता है। 5 सितंबर को भी लोग उनका जन्मदिन मनाते हैं। फिल्म के trailer लॉन्च के दौरान जब केक काटकर Pankaj Tripathi का जन्मदिन मनाने की कोशिश की गई तो Pankaj Tripathi ने मना कर दिया।
उन्होंने कहा, मुझे केक काटकर जन्मदिन मनाना पसंद नहीं है और न ही पहले कभी अपना जन्मदिन मनाया। Pankaj Tripathi का जन्मदिन असल में 28 सितंबर है, लेकिन उनके स्कूल के सर्टिफिकेट पर जन्म तारीख 5 सितंबर दर्ज है, इसलिए कुछ लोग इस तारीख को भी उनका जन्मदिन मनाते हैं।
ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहे टाइम टॉक।